Train में बिना टिकट यात्रा करना एक दंडनीय अपराध होता है। ऐसा करते अगर कोई पकड़ा जाता है तो उससे जुर्माना वसूला जाता है और जुर्माना नहीं भरने पर जेल की भी सज़ा हो सकती है। हालाँकि कुछ लोग बड़े ही ढीठ किस्म के होते हैं और बिना टिकट ही Train में चढ़ जाते हैं। फिर टिकट चेक करने आए टीटी से भी धौंस जमाने लगते हैं और जुर्माना भरने से साफ इनकार कर देते हैं। आपने देखा होगा कि कई बार पुलिस वाले भी बिना टिकट Train में चढ़ जाते हैं और स्टाफ है कहकर आराम से सफ़र करने लगते हैं। पर सोशल मीडिया पर आजकल एक वीडियो काफ़ी तेज़ी से वायरल हो रहा है, जिसने सभी को हैरान कर दिया है। इससे पहले कि हम पूरा मामला बताएं, जरा ये वीडियो देखिए।
हाथ नहीं लगाना।
हाँ बदतमीजी मत कराओ।
हाथ नहीं लगाना बता कब
ऐसा धक्के से गिर जा बाबा।
ऐसा कर पेल दे बापा।
उठा गाड़ी नीचे फेंक दूंगा।
अब बिना टिकट सब गई बात जेल।
गाड़ी गाड़ी नीचे फेंक दूंगा तू
फेंक दोगे वीडियो बनाओ फेंक देंगे।
वीडियो बना वीडियो बना बहुत वीडियो।
वीडियो बन रहा फेंक दोगे ना?
बदतमीजी बद बदतमीज कहीं का।
बिना टिकट का बदतमीज का फेंक दोगे?
तुम्हारे बाप तुम्हारे बाप की गाड़ी है।
तुम हाथ उठाओगे?
तुम्हारे बाप की गाड़ी है।
तुम्हारे बाप की गाड़ी बिना टिकट यात्रा कर रहे हो?
हाँ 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 बिल्कुल है।
ला रहा है तेरे बाप की गाड़ी गई?
हैं? लाल भड़ा का बदतमीजी बदतमीजी
मारा बाबू हाथ उठाना तो बुक जा रहा।
गंदी बात गंदी बात न करो,
गंदी बात
हाथ उठा जाना दुख दे
औरतें भी बैठी हैं।
जू, जूता लेके मारो बब्बा।
गंदी बात न करो, औरतें भी बैठी हैं।
जूता हमारा पहले बात। एक जूता कम नहीं मारूंगा एक जूता कम नहीं मारूंगा।
कुत्ता साला। अच्छा उंगली नीचे कर।
हट।
आइए साहब आइए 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 आप आगे आइए।
तो चलो।
देखा आपने, दरअसल बिना टिकट Train में सफर कर रहे पुलिसकर्मियों को टीटी ने धर लिया और उनसे टिकट मांग लिया। इस पर एक पुलिसकर्मी बुरी तरह बिफर गया और टीटी को ही भला बुरा कहने लगा। साथ ही टीटी को Train से नीचे फेंकने की धमकी देने लगा। वीडियो में आप देख सकते हैं कि पुलिसकर्मी और टीटी के बीच किस तरह से बहस हो रही है। पुलिसकर्मी टीटी पर चिल्लाने लगता है और उसे डराने की कोशिश करता है। टीटी कहता है, ये तुम्हारे बाप की गाड़ी है, तो पुलिस वाला कहता है कि हाँ, मेरे बाप की गाड़ी है। फिर पुलिसकर्मी उस टीटी को Train से उठाकर फेंकने की धमकी दे देता है। इस पर टीटी भी भड़क जाता है और कहता है कि फेंक दो। महज 45 सेकंड के इस वीडियो को काफ़ी तेज़ी से वायरल किया जा रहा है और तरह-तरह की प्रतिक्रिया भी साझा की जा रही है। एक यूजर्स ने लिखा, तत्काल इन लोगों को नौकरी से बर्खास्त किया जाना चाहिए। इस तरह की अपनी वर्दी के घमंड को दिखाकर जनता के साथ अभद्रता करते हैं। सारे नियम कानून इनके लिए नहीं हैं, खाली आम जनता के लिए हैं। तो एक अन्य यूजर्स ने लिखा, कभी-कभी फंसते हैं ऐसे मुर्गे। वहीं कुछ यूजर्स टीटी के काम की सराहना भी कर रहे हैं। ऐसे ही तमाम जानकारी के लिए बने रहिए inkhabar के साथ।